Hi, good morning guys. Welcome to Pandu English Academy. I am Bhagirath Godara with new video. आज हम सेंटेंस के लर्न के सीक्वेंस में हम सेंटेंस को सीख रहे हैं कि सेंटेंस क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं और हम उनको कैसे कैसे पहचानें। मोटी चीज़ जो सबसे पहली वाली चीज़ ध्यान में देने वाली है, सेंटेंस की डेफिनेशन से न लर्न हो, लेकिन हमें ये पता ज़रूर होना चाहिए कि सेंटेंस को पहचाना कैसे जाता है और सेंटेंस हमारे सामने आते ही हमें पता चल जाना चाहिए कि ये किस तरह का सेंटेंस है, है ना। तो इसके लिए हमें उसकी पूरे मैटर को ध्यान में रखना पड़ता है। मैं सेंटेंस के काइंड के साथ साथ में उसको पहचानने के कुछ अलग तरीके बता रहा हूँ कि इन इन चीज़ों को आप देखोगे, कुछ तो होते हैं मीनिंगफुल जो हम सेंस के माध्यम से पता लगा सकते हैं, लेकिन इनिशियल स्टेज पर पहले हम उसको वर्ड के माध्यम से पहचानेंगे, फिर हम मीनिंग के माध्यम से अपने आप पहचानने लग जाएंगे। सो हम आगे बढ़ते हैं। आज आगे बढ़ने से पहले मेरा निवेदन है कि मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वीडियो को पूरा देखें। मेरे इस चैनल पर क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक SST और English के सभी लेसन्स के नोट्स मिलेंगे। English grammar में tense, voice, narration, modal verb सब आपको सिस्टमेटिक मैनर में, अच्छे मैनर से मिलेंगे। इसके अलावा मैंने English कंपोजिशन में Aaplication Writing, Story Writing, Essay Writing, Process Writing, speech writing, ये सब चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रखी है। एक मैंने English Basic English course का कोर्स भी चालू कर रखा है। जो लोग English को जीरो लेवल से सीखना चाहते हैं या अपने कन्फ्यूजन को दूर करना चाहते हैं, उनको कोई English स्पीकिंग में या English रीडिंग में कहीं प्रॉब्लम आती है या समझने में प्रॉब्लम आती है, तो वो वीडियो सिर्फ आपके लिए बने हुए हैं। उन वीडियो को देखने से आपका जो कन्फ्यूजन है, है ना, कन्फ्यूजन ये रहता है कि हमें पता नहीं चलता कि हमें जब तक जानकारी नहीं होती है तब तक हमारे लिए इसका मतलब रहा है ही होता है, जबकि इसका मतलब कई जगह अलग-अलग भी हो जाता है, है ना। तो वो वीडियो को वहाँ से देखेंगे तो हमें उस चीज़ों को समझ पाएंगे। अब आगे हम बढ़ते हैं, हम पढ़ रहे हैं Interrogative Sentence। हालांकि Interrogative Sentence की डेफिनेशन मैं पीछे वाले पार्ट में दे चुका हूँ, फिर एक बार रिपीट, रिपीट कर देता हूँ। A sentence in which question is asked is known as interrogative sentence. कोई भी वाक्य जिसमें क्वेश्चन पूछा जाता है वो Interrogative Sentence है। पहली बात को पहचान ले। हिंदी में अगर मैं कहूँ तो वह वाक्य जिसमें कोई प्रश्न पूछा जाता है वह प्रश्नवाचक वाक्य कहलाता है। जैसे मैं कह दूं हु कॉल्ड मी, मुझे किसने बुलाया, मुझे किसने बुलाया। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ें। Interrogative Sentence की सबसे बड़ी पहचान है कि उसके लास्ट में इंटरोगेटिव मार्क आएगा और ऐसा मार्क और कहीं नहीं आएगा, सिर्फ यहीं पे आना है, है ना। दूसरा सेंटेंस, what is your name, आपका नाम क्या है। What is your name, my name is Mohan, जो भी है। ओके, सो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब मैंने कल आपको ये भी समझाया था उसके पहले वाले वीडियो में कि डब्ल्यू ये इंटरोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के होते हैं, एक तो यस और नो टाइप के होते हैं। यस और नो टाइप के सेंटेंस वो कहलाते हैं जिनके आंसर यस या नो में दिए जा सकते हैं। इसके अलावा तीसरा ऑप्शन हमारे पास नहीं होता। एक होता है डब्ल्यू एच या एच ओ डब्ल्यू वर्ड, जिसके आंसर में डिस्क्रिप्टिव वर्णन में देना होता है, कुछ कहना बता, बताना पड़ता है। जैसे मैंने पूछा हु कॉल्ड मी, मुझे किसने बुलाया, तो हमें उस व्यक्ति का नाम बताना पड़ेगा। What is your name, आपका क्या नाम है, तो हमें अपना नाम बताना पड़ेगा। तो इनको बोलते हैं डब्ल्यू एच या एच ओ डब्ल्यू वर्ड। आज हम इस पार्ट में डब्ल्यू एच और एच ओ डब्ल्यू वर्ड के पार्ट को ही पढ़ेंगे। तो आगे बढ़े। मैंने पहले बता दिया था कि यस और नो टाइप का तो पहले वाले वीडियो में हो चुका है। जो इस चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है कि वो पहले वाले वीडियो जरूर देखें, तब ये समझ में आएगा, अदरवाइज ये आपको समझ में नहीं आएगा। लगभग टेन ट्वेंटी मिनट का वीडियो है, छोटा वीडियो है, आप आराम से देख सकते हैं। आगे हम बढ़ते हैं। आज हम पढ़ेंगे डब्ल्यू एच और एच ओ डब्ल्यू वर्ड का मतलब। डब्ल्यू एच का मतलब वो डब्ल्यू से शुरू होता है, who, whom, whose, which, where, when, why, इस तरह के जो वर्ड होते हैं। एच ओ डब्ल्यू मतलब how, how many, how far, how much, how long, how frequent, इस तरह के जो वर्ड आते हैं उनसे भी क्वेश्चन शुरू होते हैं। इनसे जितने भी क्वेश्चन शुरू होंगे उनका आंसर हमें कुछ बताना पड़ेगा, यस ओ में नहीं देना है। जैसे हु पूछा तो नाम बताना पड़ेगा, व्हेन पूछा तो समय बताना पड़ेगा, वेयर पूछा तो स्थान बताना पड़ेगा, वाई से पूछा तो रीजन बताना पड़ेगा, है ना। इस तरह से भी बताना पड़ेगा। तो उसको बोलते हैं डिस्क्रिप्शन, वर्णनात्मक। The question in which answer is given in description, ऐसा क्वेश्चन जिसके आंसर डिस्क्रिप्शन में दिए जाते हैं उन्हें डिस्क्रिप्टिव सेंटेंस कहते हैं। Is known as no description interrogative, known as W H और H O W word type sentence, उसे डब्ल्यू एच और H O W word type sentence कहा जाता है। अगर मैं हिंदी में कहूँ, वह वाक्य, वह प्रश्न जिसका उत्तर वर्णनात्मक रूप से दिया जाए उसे डब्ल्यू एच और H O W word type sentence कहते हैं। वर्णनात्मक का मतलब समझे, जैसे मैंने पूछा व्हेन से क्वेश्चन पूछा कि आप कब उठते हो, तो आपको उठने का समय बताना पड़ेगा। मैंने वेयर से पूछा कि आप कहाँ रहते हो, तो आपको रहने की जगह का नाम बताना पड़ेगा, है ना। मैंने पूछा भाई कि कल आप स्कूल क्यों नहीं आए, तो आपको उसका रीजन बताना पड़ेगा। मतलब दो तरह के क्वेश्चन हो गए, एक हो तो यस और नो का जिसमें आंसर सिर्फ यस या नो में दिए जाएंगे, एक होता है डब्ल्यू एच या एच ओ डब्ल्यू वर्ड जिसमें आंसर कुछ डिस्क्रिप्शन में कुछ लिख करके देना पड़ेगा। आगे हम चलते हैं। आर यू प्लेइंग चेस, अब ये देखिए किस तरह का सेंटेंस है। आर यू प्लेइंग चेस, क्या आप चेस खेल रहे हैं? क्या ये सेंटेंस डब्ल्यू एच वर्ड टाइप का है या यस और नो टाइप का है? मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो को पॉज कर लें, यस कमेंट शुरू करें, अभी बताएं। सभी बच्चे कमेंट्स करें, कोई ये नहीं सोचे कि मुझे तो आता है। सही आपको आता है या नहीं आता, आप कमेंट करेंगे तब आपको पता चलेगा कि किसको कितना आता है। कमेंट करने में कभी पीछे नहीं हटें। वीडियो को पॉज कर लें, कमेंट करें अभी।
हाँ तो ये जो सेंटेंस है ये यस और नो टाइप का सेंटेंस है। किस तरह का है? क्योंकि इसमें ये पूछा है क्या आप चेस खेलते हैं, खेल रहे हैं, आर यू प्लेइंग चेस, क्या आप चेस खेल रहे हैं। ये इंटरोगेटिव सिंबल सिर्फ इतना बताता है कि सेंटेंस इंटरोगेटिव है। अब ये डब्ल्यू एच वर्ड का है या यस और नो का है, ये बताएगा फर्स्ट लेटर कि यहाँ डब्ल्यू एच वर्ड आया है या हेल्पिंग वर्ब आई है, है ना। तो यहाँ डब्ल्यू एच नहीं, इसका मतलब हेल्पिंग वर्ब है, है ना। तो फिर वो यस और नो टाइप का हो जाएगा। आगे मैं कह सकता हूँ why did you call me, आपने मुझे क्यों कॉल किया था। तो इस डब्ल्यू इस क्वेश्चन सिंबल से ये पता चल रहा है कि डब्ल्यू एच ये क्वेश्चन जो है वो सेंटेंस इंटरोगेटिव है। लेकिन जब यहाँ हम आएँगे तो हमें ये पता चलेगा कि ये question W H word type का है। किस तरह का है? डब्ल्यू एच वर्ड टाइप का है। तो इसमें हमें रीजन बताना पड़ेगा। सो इस तरीके से और भी कुछ मजेदार ट्रिक्स के साथ में हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम पढ़ेंगे डब्ल्यू एच और H O W word type interrogative sentence. तो पैटर्न देखिए, डब्ल्यू एच और एच ओ डब्ल्यू वर्ड आएगा, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब आएगी। एक बात को हमेशा ध्यान रखिए, जब भी Interrogative Sentence है तो हेल्पिंग वर्ब हमेशा सब्जेक्ट से पहले आएगी, चाहे वो यस और नो का हो चाहे वो डब्ल्यू एच वर्ड का हो, इतना हमेशा ध्यान में रखना है। यदि Interrogative Sentence है तो हेल्पिंग वर्ब हमेशा सब्जेक्ट से पहले आ जाएगी। अगर वो डब्ल्यू एच है तो हेल्पिंग वर्ब से पहले डब्ल्यू एच वर्ड आ जाएगा, अदरवाइज सेंटेंस यहाँ से शुरू हो जाएगा। अभी मैं और बस बताता हूँ, ये देखिए ये जो पैटर्न है वो यस और नो टाइप सेंटेंस का पैटर्न है। इन दोनों में कंपेरिजन कीजिए। ये शुरू होता है यस और नो से, इसके बाद आता है यह सब्जेक्ट जो कि यहाँ भी सब्जेक्ट है, इसके बाद नोट आता है। नोट का यहाँ मुझे प्लस लगाना चाहिए था, ध्यान दें आप प्लस का ध्यान रखें, यहाँ प्लस लगेगा दोनों जगह है। ये नोट मैंने ब्रैकेट में लिखा है, इसलिए लिखा है कि जरूरत पड़े तो हम इसको लगाएँ, अदरवाइज हम इसको ओमिट कर सकते हैं, इसको छोड़ सकते हैं, है ना। तो सब्जेक्ट के बाद में डायरेक्टली हम मेन वर्ब लिख सकते हैं, तो यहाँ भी हम मेन वर्ब लिख सकते हैं। मेन वर्ब के बाद में हमेशा ही, सिर्फ इसी पैटर्न की बात नहीं है, English grammar का ये शेड्यूल है, मेन वर्ब आ गई ऑब्जेक्ट आएगा, तो यहाँ भी ऑब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट आ गया अदर भी आएगा, क्या आएगा, यहाँ भी प्लस का निशान लगाएँ। ये पैटर्न रहता है, ऑब्जेक्ट आएगा उसके बाद में अदर, अदर का मतलब ये होता है जिस स्थान का नाम, समय, कार्य करने का तरीका, ये सब चीजें अदर में आती है। अब ये दोनों इक्वल है, लेकिन ये चीज अलग है, ये अलग है, ये सिर्फ डब्ल्यू एच वर्ड में है। डब्ल्यू एच वर्ड बना रहे हैं तो किस तरह का क्वेश्चन है उस, उससे रिलेटेड वर्ड लगाना है। यदि हमें समय जानना है तो हमें व्हेन से क्वेश्चन पूछेंगे, तो हमें यहाँ, हमें यहाँ व्हेन लगाना है। यदि हमें प्लेस स्थान के बारे में जानना है तो हम वाई से क्वेश्चन, वेयर से क्वेश्चन पूछेंगे। यदि हम रीजन को जानना चाहते हैं, कारण को जानना चाहते हैं, हम वाई से क्वेश्चन पूछेंगे। इस तरह से हम रिलेटेड क्वेश्चन पूछते रहेंगे। सो आई थिंक आपको समझ में आया होगा, ये समझ में आया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वीडियो में कमेंट करके बताएँ कि आपको ये कैसा लगा। अभी थोड़ा सा पहले इसको इरेज कर लेता हूँ।
आगे बढ़ते हैं। Who are you, question देखिए कैसा, हु आर यू. हमें पहले अभी जल्दीबाजी नहीं करनी, अभी पहचानना है कि ये किस तरह का क्वेश्चन है। सबसे लास्ट में इंटरोगेटिव मार्क है, इसका मतलब सेंटेंस इंटरोगेटिव है। अब इंटरोगेटिव दो तरह के होते हैं, तो कौन सा यस और नो है या डब्ल्यू एच वर्ड है। तो यहाँ सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड आया है, इसका मतलब W H word type sentence ही है। अब इसका अर्थ क्या है, आप कौन हैं। तो आप कौन हैं तो आपको अपने बारे में बताना पड़ेगा। आप कहते हैं कि I am a student, है ना, I am a lecturer, I am a police inspector, I am district collector, या आप अपने बारे में जनरली नेम बता सकते हैं। हालाँकि नेम बताने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है व्हाट इज योर नेम, है ना, लेकिन आप हु आर में भी चाहें तो आप अपना इंट्रोडक्शन में ऐसा कर सकते हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, आप कौन है, हिंदी में लिखा है। वो did you write me, नहीं, why did you write me a letter, आपने मुझे पत्र क्यों लिखा। तो देखें इंटरोगेटिव मार्क है, इसका मतलब Interrogative Sentence है। पहचानने के तरीके, सेंटेंस को सबसे पहले पहचाना। English प्रॉपरली लर्न करनी है तो सबसे पहला काम सेंटेंस को पहचानना है, क्योंकि आप पढ़ोगे तो सेंटेंस ही ना, जब तक आपको ये पता नहीं है कि सेंटेंस क्वेश्चन है या सिंपल है या क्या है, तब तक हम उसका ढंग से ट्रांसलेशन नहीं कर सकते, है ना। तो सबसे पहला स्टेप है। देखने में तो ये लगता है कि बहुत ईजी है, लेकिन ये ईजी नहीं है। आप अपने आप को टेस्ट करके चेक कर सकते हैं कि आपको सेंटेंस कितने आते हैं। तो इसका क्वेश्चन है सबसे पहले इंटरोगेटिव मार्क है, इसका मतलब वाक्य इंटरोगेटिव है। अब ये कौन सा है, यस और नो का है या डब्ल्यू एच वर्ड का है, इसको हम पहचानेंगे इस वर्ड से। ये डब्ल्यू एच वर्ड टाइप का है क्योंकि सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड आया है। जैसे कि आप मुझे, आपने मुझे पत्र क्यों लिखा, इसका हिंदी ट्रांसलेशन दिया मैंने आपको समझाने के लिए। तुम मेरी सहायता कैसे करोगे, how will you help me. तो इंटरोगेटिव मार्क है, इस मीन्स Interrogative Sentence है। अब ये इंटरोगेटिव में यस और नो टाइप का है या डब्ल्यू एच वर्ड का है, तो ये यहाँ से पता चलेगा। और कोई मेथड नहीं है इस तरह के सेंटेंस को पहचानने का, कोई मेथड नहीं है। अच्छा, जब आप सीख जाओगे तो इन चीज़ों पे बार-बार ध्यान देने की जरूरत नहीं है, ये आपके माइंड में ऑटोमेटिक सेट हो जाएँगे और आपको ऑटोमेटिक इसके ट्रांसलेशन आ जाएगा। इतना ज़्यादा इस पे मेहनत करने की जरूरत नहीं रहेगी। ये सिर्फ इनिशियल स्टेज पे है कि आप इसका ध्यान रखें, है ना। आगे हम बढ़ते हैं। अब देखें यहाँ समझें, हु से पूछा है तो सब्जेक्ट नहीं आया। देखो ये हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब से पहले सब्जेक्ट नहीं आया, है ना, सब्जेक्ट आना चाहिए था। देखो हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट आना चाहिए था, लेकिन ये सब्जेक्ट नहीं है, ये तो ऑब्जेक्ट है। ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। ये ऑब्जेक्ट क्यों है, ध्यान दें, क्योंकि जब इज एम आर के बाद में अलग से कोई मेन वर्ब नहीं आती है तो इज एम आर अपने आप में क्या बन जाती है, मेन वर्ब बन जाती है। और मेन वर्ब के बाद हमेशा क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। तो you subject नहीं है, you object है, है ना। इसमें सब्जेक्ट नहीं है क्योंकि हु जो होता है वो सब्जेक्ट ही होता है, उसमें सब्जेक्ट नहीं आता। हु आ गया, इट मीन सब्जेक्ट कभी नहीं आएगा। आगे हम और पढ़ते हैं, देखते हैं।
अब हमें ये समझना जो भी मैं समझा रहा था कि कौन से वर्ड हम लिखेंगे तो कौन सा शब्द हटेगा। जैसे मैंने लिखा Tulsidas wrote Ramayan, Tulsidas wrote the Ramayan. तो यहाँ इसका क्वेश्चन बना हु रोट रामायण। तो देखो जब मैंने हु से क्वेश्चन लिखा है तो तुलसीदास जी चले गए। इट मीन्स इसका ये मतलब हुआ कि जब भी हु आएगा तो सेंटेंस का सब्जेक्ट हट जाएगा। क्या हट जाएगा? सेंटेंस का सब्जेक्ट हट जाएगा। क्या हट जाएगा? जैसे मैं कह दूं हु आर यू, तो आप कहूंगा आई एम पवन, तो आई कौन है? सब्जेक्ट है। तो जब भी हु से क्वेश्चन पूछेंगे सब्जेक्ट हट जाएगा, है ना। और भी देखते हैं, what did Raman watching, Raman क्या वॉच कर रहा है, तो हमें ये पता नहीं क्या है, तो रमन इज वॉचिंग टीवी। अब यहाँ देखें, जब हम वोट से क्वेश्चन पूछेंगे, ध्यान दें, यहाँ मैंने क्वेश्चन मार्क भी नहीं लगाया है, बाय मिस्टेक ऐसा हो गया होगा। यहाँ देखिए, जब यहाँ question mark it means interrogative sentence है, लेकिन डब्ल्यू एच है, यस और नो तो डब्ल्यू एच का है, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि वोट आएगा तो क्या हटेगा, है ना। तो वोट आता है तो हमेशा ऑब्जेक्ट हटेगा, वो भी कौन सा? नॉन लिविंग बीइंग ऑब्जेक्ट हटेगा। कौन सा हटेगा? निर्जीव ऑब्जेक्ट दो तरह के होते हैं, मैंने एक अलग वीडियो में समझाया है। वीडियो जो सेकंड है सेंटेंस लर्निंग में स्टेटमेंट सेंटेंस का, उसमें मैंने इस बात को एक्सप्लेन किया है कि ऑब्जेक्ट क्या होता है, हम ऑब्जेक्ट को कैसे पहचाने। ओके, सो जब वोट से आएगा तो ऑब्जेक्ट हट जाएगा। और भी हम देखते हैं, I would win the race by running fast, तो कैसे? How would you win the race, आप रन को कैसे विन की, तो देखो इंटरोगेटिव है, लेकिन हाउ आ गया तो काम करने का तरीका, काम करने का तरीका हटेगा। ये सब चीजें मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा आपको अलग से। अभी इस पे एक बार आपको इंट्रोडक्शन दिया। सो अब हम पढ़ते हैं हु से कि हु आता है तो क्या होगा, वोट आता है तो क्या होगा, देखते हैं। और इधर लिखा है मैंने वोट होगा तो क्या होगा, तो पहले हु वाला पढ़ते हैं हम। हु विल हेल्प मी, मेरी सहायता कौन करेगा। तो हु आया है तो इसका मतलब, इसका मतलब हमें सिर्फ सब्जेक्ट का नाम लिखना और कुछ नहीं लिखना है। इस बात को अपनी रियल लाइफ में इंप्लीमेंट करें। जब भी आप बुक में क्वेश्चन लर्न करते हैं या कोई पैराग्राफ सोल्व करते हैं, मोस्टली competitive exams के अंदर पैराग्राफ के क्वेश्चन आते हैं, सीन और अनसीन पैराग्राफ आते हैं, उनमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब भी हु आ गया उसका इतना ही मतलब है कि हमें वहां सब्जेक्ट लिखना है, उस व्यक्ति का नाम लिखना है, बाकी वाला पार्ट एज इट इज रहेगा। जैसे some student will help you, तो यहाँ हु की जगह क्या लिखा, सिर्फ सम स्टूडेंट लिखा। आप इसके नाम लिख सकते हैं, पवन विल हेल्प यू, आप ऐसा भी लिख सकते हैं, आई विल हेल्प यू, आप ऐसा भी लिख सकते हैं, टीचर विल हेल्प यू, तो वो तो आपका सब्जेक्ट है, कुछ भी लिख सकते हैं। आगे हम और बढ़ते हैं, हु इज वॉचिंग टीवी, अब टीवी कौन देख रहा है, इसमें उसका नाम लिखना है हमें। तो यहाँ मैं, मैंने इस क्वेश्चन को आपके लिए छोड़ा है, आप अपना इसका आंसर दें अपने स्तर पर क्या होगा। आगे वाला क्वेश्चन है who can speak English English कौन स्पीक कर सकता है? तो I can speak English तो हु जब आ जाएगा तो हमें सिर्फ़ सब्जेक्ट लिखना है। यहाँ थोड़ा सा ध्यान दें ये मैंने क्वेश्चन मार्क लगा दिया यहाँ पे, ये नहीं होगा, ये बिल्कुल नहीं होगा। ओके, यहाँ फुल स्टॉप ही होगा। सो, आगे हम देखते हैं, जब भी हु आ गया तो वहाँ पे सिर्फ़ सब्जेक्ट आएगा। क्या आएगा? सिर्फ़ सब्जेक्ट आएगा और कुछ नहीं आएगा। इस बात को विशेष ध्यान दें, इस बात पर विशेष ध्यान दें। तो आपको ये समझ में आया होगा कि हु आता है तब क्या होगा। ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा है, वीडियो को पोस्ट करके अभी इसके आंसर दें कि हु की जगह क्या आएगा, हु इज वॉचिंग टीवी क्या आएगा ये बताएँ। ठीक है, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। आया है तो आप थंबनेल थंब भेजें, पता चले कि वास्तव में आया है। थंब अप करें, मैं वेट कर रहा हूँ। शाबाश, वीडियो को पोस्ट कर लें ताकि मैं समझ सकूँ आपको समझ में आया है। अगर नहीं आया है तो क्वेरी भेजें। यस, आगे हम पढ़ते हैं वोट के बारे में। वोट जो होता है इसका मतलब हिंदी में क्या होता है? क्या होता है हिंदी में? क्या उस वस्तु का नाम बताना पड़ेगा? हाँ, उस वस्तु का नाम बताना पड़ेगा। जैसे आप देख लीजिए, आपने कार खरीदी है तो मैं पूछ लूं आपने क्या खरीदी, तो आपने कहा कि मैंने कार खरीदी है। तो कार का जो क्या का जो आंसर है वो हमेशा क्या होगा? नॉन लिविंग होगा। ध्यान दें, इसके बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बनाया ऑब्जेक्ट के बारे में, आप उसको देखेंगे ना तभी क्वेश्चन बना पाएँगे। अदरवाइज आपके लिए subject, object, living, non living सब एक बराबर हैं, आप बिल्कुल भी नहीं पहचान पाओगे। तो क्या हो जाएगा? वोट ऑब्जेक्ट आएगा कौन सा? इनडायरेक्ट है। और जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है उसे बोलते हैं नॉन लिविंग बीइंग। किसे कहते हैं उसे? नॉन लिविंग बीइंग, निर्जीव। और ऑब्जेक्ट मैंने आपको बताया था, ऑब्जेक्ट हमेशा मेन वर्ब के बाद आता है। तो ध्यान दें, what will you give me, आप मुझे क्या दोगे, उस वस्तु का नाम नहीं बताया, ध्यान दें। वोट डब्ल्यू एच वर्ड है, will helping verb है, you subject है, गिव मेन वर्ब है, वो गिव के बाद में ऑब्जेक्ट आना चाहिए थे। लेकिन यहाँ ध्यान दें, मी ऑब्जेक्ट है, मी क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो मैंने बताया थे आपको कि ऑब्जेक्ट दो तरह के होते हैं, लिविंग बीइंग और नॉन लिविंग बीइंग। वोट होता है नॉन लिविंग बीइंग और लिविंग बीइंग के लिए आता है हुम। ये भी आगे आएगा, आज ही हम पढ़ेंगे इसके बारे में। ये तो हुम का आंसर है, किसका आंसर है? हुम का। हाँ, ये इसको समझाने की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि हमने ये समझ रखा है कि मेन वर्ब के बाद में डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ही आएगा। अब ऑब्जेक्ट दो तरह के होते हैं, तो ये कौन सा ऑब्जेक्ट है ये पहचानना हमें जरूरी है। तो यहाँ हमें ये पता चलता है कि तो लिविंग बीइंग है, इसको ये तो होम का आंसर है। किसका आंसर है? होम का आंसर है। जबकि हमें आंसर देना है वोट का, तो हमें वस्तु का नाम लाना पड़ेगा। तो इसका आंसर क्या हो सकता है? I will give you a book, I will give you a book. तो वोट का आंसर क्या था? ए बुक था। तो इस बात को हमेशा अपने माइंड में सेट कर रखें, वोट का आंसर नॉन लिविंग बीइंग ही होगा। आप प्रैक्टिकल यूज करें, आप क्या खेल रहे हैं, आप चेस खेल रहे होंगे, आप क्या देख रहे हैं, आप फिल्म देख रहे होंगे, आप क्या पढ़ रहे हैं, तो आपको बुक का नाम, नोवेल का नाम, ड्रामा का नाम बताना पड़ेगा, उस बुक का नाम बताना पड़ेगा।
तो ये सब चीजें वोट के आंसर में आती है। और हम पढ़ते हैं what has Raman bought, Raman ने क्या खरीद लिया? तो क्या खरीदा, घर खरीदा होगा, कार खरीदी होगी, बुक खरीदा होगा, फोन खरीदा होगा, कुछ भी जो नॉन लिविंग बीइंग है, है ना। जैसे हम बताएँगे Raman has bought a car, तो वोट का आंसर क्या हुआ, नॉन लिविंग बीइंग। इस बात को हमेशा ध्यान दें। मैंने काफी सारे टीचर्स को यूट्यूब पर भी पढ़ाते हुए देखा है, आई गो टू स्कूल, स्कूल को ऑब्जेक्ट बता देते हैं, स्कूल ऑब्जेक्ट होता ही नहीं है। क्या स्कूल का आंसर, स्कूल को हम वोट से जान सकते हैं? ऑब्जेक्ट वही होगा जिसमें वोट का आंसर मिले। वोट से आंसर पूछे और अगर आंसर आ जाए तो ऑब्जेक्ट है, अदरवाइज ऑब्जेक्ट नहीं है। वोट से, दूसरा होम से, दो ही ऑब्जेक्ट होते हैं और होता ही नहीं है। आगे हम पढ़ते हैं what is Raman playing, ये, अ, रमन क्या प्ले कर रहा है, तो ये बताइए आप मुझे। तो ये इस ये लास्ट वाला जो क्वेश्चन है मैंने आपके लिए छोड़ा है, आप मुझे इसका आंसर बताएँ कि वोट का आंसर क्या होगा, है ना। कोई भी स्पोर्ट्स का नाम लिख के बताएँगे तो उसका आंसर आ जाएगा। I think आपको समझ में आया होगा कि वोट जब आता है तो नॉन लिविंग बीइंग ऑब्जेक्ट हटता है। इस बात को, हालाँकि इसका मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, या मैं ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि वीडियो लेंथी हो जाएगा, तो इसको देखें आप। आगे देखते हैं वोट और होम से, इन दोनों के साथ कंपैरिजन करेंगे हम। देखना अब, what will you give me, तो जब वोट आएगा तो नॉन लिविंग तो हट जाएगा लेकिन लिविंग आ सकता है। ध्यान दें, एक अच्छी बात है यहाँ पे, है ना। I will give you a wrist watch, तो वोट का आंसर क्या है, मैं आपको एक रिस्ट वॉच दूँगा। रिस्ट वॉच का मतलब होता है कलाई घड़ी। ये रिस्ट वॉच यहाँ तक पूरा ऑब्जेक्ट है, ये पूरा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। लेकिन अब देखें इधर, whom will you give a wrist watch, जब हमने हुम से क्वेश्चन पूछा, ध्यान दें इस बात को, विशेष ध्यान दें, यहीं से समझ में आएगा। जब हमने हुम से क्वेश्चन पूछा, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन सेंटेंस एक ही है, तब ये लिविंग बीइंग हट गया। तब क्या हट गया, लिविंग बीइंग सेंटेंस हट गया। देखो मी के गिव के बाद में रिस्ट वॉच आ गया। तो ध्यान दें, जब वोट से क्वेश्चन पूछते हैं तो नॉन लिविंग बीइंग हटेगा और लिविंग बीइंग आ सकता है। जब हुम से क्वेश्चन पूछेंगे तो लिविंग बीइंग हटेगा, नॉन लिविंग बीइंग आ सकता है। हुम का मतलब किसको या किसे, whom will you give a wrist watch, आप रिस्ट वॉच किसे देंगे, उस व्यक्ति का नाम बताना जिसे आप देंगे, तो वो ऑब्जेक्ट है। तो इसे मैंने लिख दिया I will give you a wrist watch, ठीक है। आगे वाला question, what did your mother tell you, आपकी मदर आपको क्या बताती है, तो आप कह सकते हैं my mother told me stories, my mother told me story. तो वोट है तो नॉन लिविंग बीइंग, तो स्टोरी क्या है, नॉन, नॉन लिविंग बीइंग आएगा। अब मैं इसको अगर होम से लिखूं तो whom did you, whom did your mother tell stories, आपकी मदर किसको स्टोरी बताती है, तो किसको बताती है, तो यहाँ क्या है, मी लिखा है, it means मी आएगा। तो my mother told me stories. ध्यान दें, जब हुम आएगा तो नॉन लिविंग बीइंग आ सकता है अगर जरूरत पड़े तो, नहीं आए तो नहीं भी आए, कोई बात नहीं है। और जब वोट आता है तो लिविंग बीइंग आ सकता है, लेकिन नॉन लिविंग बीइंग नहीं आएगा। तो ये एक दूसरे के कोरेस्पॉन्डिंग है। शायद आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो थम अप करें, मैं वेट कर रहा हूँ, देख रहा हूँ कि कितना का आपको समझ में आया है। यस, हाँ, बताए, बताते जाएं, शाबाश। सो आगे बढ़ते हैं हम, वीडियो को पॉज करके करें। Whom have you written a letter, आपने पत्र किसको लिखा, ये आपके लिए छोड़ा है मैंने, इसका आप खुद करें, वीडियो को पॉज करें, इसे बताएं। अभी मैं वेट कर रहा हूं, start. What have you, what have you written to Mohan, आप मोहन को क्या लिख चुके हैं। शायद आपको इन दोनों के माध्यम से समझ में आया होगा कि इन दोनों का आंसर क्या हो सकता है, है ना। सो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट जरूर करें, बताते हैं कि आपको कितना समझ में आया है। अब हम पढ़ेंगे वेयर का, है ना। तो वेयर आर यू स्टडिंग, आप कहाँ पढ़ रहे हैं, तो आप उस स्थान का नाम बता सकते हैं। I am studying in DAV school. Where will you stay in Jaipur, आप जयपुर में कहाँ रुकेंगे। I will stay at Jaipur in my cousin's room, at my cousin's room in Jaipur. तो ये कजन्स रूम जो है स्थान का नाम है, ध्यान देना है। वेयर आएगा तो स्थान का नाम आए, लिखना है और कुछ नहीं लिखना है। हमें ये तो समझ में नहीं आता, पता नहीं क्वेश्चन किस चीज से पूछते हैं, आंसर किसी और चीज का देख के आते हैं। इसी चीज का ध्यान रखना है, क्वेश्चन पूछा किससे गया है, वेयर है तो स्थान, और कुछ नहीं लिखना है, स्थान का नाम लिखना है। वोट है तो सिर्फ ऑब्जेक्ट का नाम लिखना है, हुम है तो सिर्फ ऑब्जेक्ट का नाम लिखना है, हु है तो सिर्फ सब्जेक्ट का नाम लिखना है। और भी देखें, where have children put my book, बच्चे मेरी किताब कहाँ रख चुके हैं पता ही नहीं। तो इसका आंसर आपको देना है, वीडियो को पॉज करें, इसका आंसर दें। हाँ जल्दी दें, मैं वेट कर रहा हूँ। आगे हम देखते हैं when time, जब समय के बारे में क्वेश्चन पूछते हैं तो व्हेन से क्वेश्चन पूछेंगे। जैसे मैं कह दूं when will you call me, आप मुझे कब कॉल करेंगे, तो उस स्थान का नाम, उस टाइम का नाम बताना है। तो I will call you in the evening. देख लो, एक बात और हमेशा ध्यान रखें, टाइम और प्लेस दोनों ही ऑब्जेक्ट नहीं माने जाएंगे। ऑब्जेक्ट वही होगा जो वोट का और होम का आंसर देगा, और टाइम और प्लेस हमेशा सेंटेंस में लास्ट में आते हैं, है ना, इस चीज का ध्यान दें। आगे हम और पढ़ते हैं, when did Raman pass the exam, Raman exam pass, Raman ने कब एग्जाम पास की, तो आप कह सकते हैं Raman pass exam last year, तो लास्ट ईयर टाइम हो गया, हो गया कि नहीं हो गया। तो हम और पढ़ सकते हैं, when do you go for walk, आप वॉक के लिए कब जाते हैं, ये आप बताएंगे वॉक के लिए कब जाते हैं। अभी वीडियो को पॉज करें, इसका आंसर दें। Just I am waiting here, आप पॉज कर, कर लें, शाबाश। कमेंट करें, काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं पहले से ही, शाबाश।
अब हम पढ़ते हैं हाउ से। हाउ का मतलब होता है कैसे, तरीका, काम करने का तरीका। आप कैसे काम करते हैं, आप कैसे पढ़ते हैं, कैसे खेलते हैं, ये सब तरीके आते हैं ना। So how can you read a book, so आप कह सकते हैं I can read a book easily, या I can read book very loudly, या I can read book very hardly, है ना। तो ये बुक पढ़ने का तरीका पूछा गया है, काम करने का तरीका। How did baby weep, baby कैसे रोई थी, है ना। तो बेबी वेप्ट लाउडली, बेबी बहुत जोर से रोई थी। How are you running, आप कैसे रन करते हैं, है ना। तो इसका आंसर आपको देना है। अब हम पढ़ेंगे वाई से, रीजन से, क्यों आए तो, है ना। तो ध्यान दें थोड़ा सा, यहाँ एक्स्ट्रा ध्यान देने की जरूरत है। Why did you go to Jaipur, आप जयपुर क्यों गए थे। So I went to Jaipur to visit Hawa Mahal, मैं हवा महल विजिट करने गया था। तो कारण क्या है, टू विजिट। तो मैंने ऊपर एक फॉर्मूला भी लिखा है, ध्यान दें। वाई आता है रीजन, तो रीजन के हम सेंटेंस में कैसे पता लगाएं कि इसमें कारण है। जब भी सेंटेंस में टू प्लस फर्स्ट फॉर्म आ जाए तो वो रीजन ही होगा, वो सौ हंड्रेड परसेंट रीजन ही होगा। आप ध्यान दें, अब टू तो यहाँ भी आया है और ये नाम आया, तो ये नहीं है, क्योंकि ये तो टू के बाद में स्थान का नाम है। आपको देखना है टू के बाद में वर्ब आनी चाहिए, वो भी फर्स्ट फॉर्म में आनी चाहिए। टू के बाद में अगर मेन वर्ब आई हुई है फर्स्ट फॉर्म में तो वो रीजन है, अदरवाइज नहीं है। इसके अलावा एक क्वेश्चन बन सकता है because से, जैसे मैं कह दूं आप कल एब्सेंट क्यों थे, तो आप क्या कहेंगे, मैं एब्सेंट, मैं कल एब्सेंट इसलिए था क्योंकि मैं कल बीमार था। तो क्वेश्चन क्या बनेगा, why did you absent yesterday, तो I was absent because I, I was ill, या आई, I was sick. तो इस तरह से क्वेश्चन बनेगा। ध्यान दें, जब भी वाई आएगा तो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जरूर आएगी, तभी उससे क्वेश्चन बन सकता है, अदरवाइज क्वेश्चन नहीं बन सकता। जैसे इस क्वेश्चन का मैं अगर, इस आंसर का अगर मैं वाई से क्वेश्चन बनाऊं तो क्वेश्चन नहीं बनेगा, क्योंकि इसमें है ही नहीं, रीजन ही नहीं है, क्वेश्चन कहां से बनेगा। आगे हम और पढ़ते हैं। वाई हैज यू, ये मैंने गलत लिख दिया है यहाँ पे, ये हैज you के साथ हमेशा हैव आता है, ये है मिसप्रिंटिंग हो गई है, थोड़ा ध्यान दें। Yes, why have you written a letter to me, आपने मुझे पत्र क्यों लिखा, तो क्या होगा, I have written, I have written a letter to inform, किस लिए, आपको सूचना देने के लिए लिखा था, तो टू इन्फॉर्म इसका रीजन है। और भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, why will you call me, आप मुझे कॉल क्यों करोगे, तो उसका कारण आपको बताना है, तो इसका आंसर आप खुद दें ताकि आपको समझ में आ सके। अभी आंसर दें हाथों हाथ, अब ये मत सोचे कि मुझे तो ये आता है या आपने थो-, सोच लिया, नहीं, आंसर दें, रिटर्न दें, हम कमेंट करें ताकि पता चले दूसरों का कमेंट आप पढ़ सकें, समझ सकें। और बढ़ते हैं, how many, इसको देखें, ये होता है कितनी संख्या, कितनी संख्या। तो देखते हैं how many books has, ये फिर हैज लिख दिया मैंने यहाँ पे, has have you purchased, have you purchased, ध्यान दें तो यहाँ है कि आपने कितनी बुक परचेज की है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान देके समझें। I have purchase fifty books, तो ध्यान दें how many आएगा तो ये सिर्फ संख्या हटेगी और कुछ नहीं हटेगा। और ध्यान दें जब मैनी आ गया है तो हमेशा नाउन, मैनी के बाद का नाउन हमेशा ही प्लूरल होगा। अब इसको आप सिर्फ सेंटेंस में मत समझें, ग्रामर में कहीं पर भी अगर मैनी आ गया तो उसके बाद का नाउन हमेशा प्लूरल ही आएगा। इस बात को विशेष ध्यान से पढ़ लें। आगे पढ़ते हैं, how many friends do you have, आपके कितने फ्रेंड्स हैं, आप कहते हैं I have ten thousand friend, तो टेन थाउजेंड ये इतना ही वर्ड हटेगा, ये संख्या और नहीं हटेगा, इस बात का ध्यान दें। और मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, how many phones do you have, आपके पास में कितने फोन हैं, तो आप संख्या बता सकते हैं, आप कह सकते हैं I have five phones, I have two phones, जो भी है, है ना। सो शायद आपको समझ में आया होगा कि मैंने, मैंने आएगा तो संख्या हटेगा। आगे एक वर्ड इसी के रिलेटेड और how much, कितनी मात्रा, क्वांटिटी हटेगी, क्वांटिटी ध्यान दें, क्वांटिटी। ओके, देखते हैं कैसे। How much milk do you take every day, हर रोज आप कितना मिल्क पी लेते हैं। तो ध्यान दें जब भी मच आएगा इस बात को गांठ बना करके रखें, और मच के बाद हमेशा अनकाउंटेबल नाउन आएगा, ऐसा जिसे हम काउंट नहीं कर सकते हैं, जैसे मिल्क आ गया, वाटर आ गया, डीजल आ गया, है ना, घी आ गया, बटर आ गया, या बटर मिल्क आ गया, है ना, बहुत सारी लिक्विड चीजें होती है, वही आएगी, क्वांटिटी आएगी, संख्या नहीं आएगी। इस बात का विशेष ध्यान देना है। देखते हैं कैसे। I take two litre milk every day, तो ये टू लीटर ध्यान दें। अब आप ये कह सकते हैं कि सर ये भी संख्या है और ये भी संख्या, नहीं, ये संख्या, इस संख्या के बाद में नाउन जो है वो काउंटेबल है, यहाँ जो नाउन जो है वो काउंटेबल नहीं है। और दूसरी बात, ये जो यूनिट है ना, ये क्वांटिटी है, लीटर क्वांटिटी है, तो जब संख्या के बाद में क्वांटिटी आए तो मच का आंसर होगा, और जब संख्या के बाद में काउंटेबल नाउन आए, प्लूरल आए तो how many का आंसर होगा। इस बात को समझना है। How much money have you, फिर ये हैव आ गया, पता नहीं क्यों बार बार ऐसा मिस्टेक हो रही है। Yes, how much milk have you, how much money have you spent, आपने कितने पैसे स्पेंड कर दिए, व्यय कर दिए। I have spent enough money, तो यहाँ पे सिर्फ इनफ ही क्या है उसका आंसर है। इस बात को ध्यान से पढ़ें। आगे हैं, how much time You spend on your study, आप अपनी स्टडी पे कितना समय स्पेंड करते हैं, तो वो आप मच टाइम हो सकता है, ए लॉट ऑफ टाइम हो सकता है, है ना, प्लेंटी ऑफ टाइम हो सकता है। तो इसका आंसर आप इसे दे सकते हैं। सो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा। समझ में आया तो लाइक करें, थंब अप करें ताकि मुझे पता चले। आगे हम देखते हैं, अब आपके लिए क्विज है, जो आज आपने पढ़ा है उसका आपको एक टेस्ट देना है। तो टेस्ट में क्या है, I have bought a new car, इसका आपको दो क्वेश्चन बनाने हैं, एक तो हु से क्वेश्चन बनाना है और एक व्हाट से क्वेश्चन बनाना है, दोनों से क्वेश्चन बनाना है। आप चाहें तो नहीं, दो से क्वेश्चन बनाएँगे। आगे हम मैं प-, बताता हूँ, Raman has asked to help, इसको आपको वाई से क्वेश्चन बनाना है। आपको यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिख दो, चाहे जरूर लिखें, टेस्ट करें और दूसरों के साथ में कंपैरिजन करें कि आपको कितना आता है। आगे हम करते हैं, Raman will send me a dictionary, Raman मुझे एक डिक्शनरी भेजेगा। तो ध्यान दें, आप व्हाट से क्वेश्चन बना सकते हैं, आप होम से क्वेश्चन बना सकते हैं, आप चाहें तो हु से भी क्वेश्चन बना सकते हैं। हु से तीन क्वेश्चन बन सकते हैं इसमें, और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनेंगे, तीन क्वेश्चन बन जाएँगे। ओके, आगे हम पढ़ते हैं, Aditya can speak English fluently, तो यहाँ हाउ से क्वेश्चन बनाना है, किस तरह से वो बोल सकता है, ये हमें आंसर बनाना है। Suman has five cars, how many, संख्या क्या है वो क्वेश्चन बनाना है। Rakesh will take whole milk, तो हाउ मच, कितना मिल्क पी गया वो, कितना मिल्क पी जाएगा, तो वो जो मात्रा है वो आपको बतानी है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। मैंने वीडियो को, लेसन को काफ़ी अच्छा पढ़ाया है, हर चीज़ों को अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है। यदि आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएँ कि आपको कैसा लगा। Thanks for watching, have a nice day.